दोस्तों, यह वीडियो BA 3rd year यानी कि BA तृतीय वर्ष वाले छात्रों के लिए इम्पोर्टेंट होने वाली है, जिनका सब्जेक्ट हिस्ट्री यानी कि इतिहास है। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिस्ट्री यानी इतिहास के थर्ड प्रश्न पत्र के बारे में, यानी कि तृतीय प्रश्न पत्र के बारे में। आप सभी को मालूम है कि थर्ड ईयर में यानी कि BA तृतीय वर्ष या फिर बीएससी तृतीय वर्ष में पर सब्जेक्ट के तीन पेपर होते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट और सेकंड के बारे में मैंने इससे पहले वीडियो में बता ही दिया है क्वेश्चन टॉप लेवल के, और इस वीडियो में बात करने वाले हैं BA थर्ड पेपर के बारे में। तो कुल मिला के आपको ये वीडियो लास्ट तक देखना है अगर आपको परीक्षा में पास होना है, क्योंकि इस वीडियो में मैंने वही सारे क्वेश्चन रखे हैं जो कि पिछले सालों में कई बार पूछे गए हैं और इस बार नई शिक्षा नीति के हिसाब से आगामी परीक्षा के लिए पूरे तरह हेल्पफुल है। आपको इस वीडियो के बहुत सारे क्वेश्चन जब भी आपकी परीक्षा होगी कल परसों या फिर आने वाले दिनों में, तो आपको वो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा, बहुत ही हार्ड वर्क करके माने कि क्वेश्चन छांट छांट के इस वीडियो में रखा है, ठीक है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। पहले हम अति लघुत्तरीय क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, इसमें बताएंगे कौन से टॉप लेवल के क्वेश्चन हैं और कुछ क्वेश्चनों का आंसर भी हम बताएंगे जो कि इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। फिर लघुत्तरीय फिर विस्तृत उत्तरीय के क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, ठीक है। दोस्तों पहला क्वेश्चन है कि अख्यनटन कौन था। यहाँ पर टाइप करने में थोड़ा मिस हो गया है, यहाँ पर का की जगह ना होना चाहिए था, तो मैं आपको बता दे रहा हूँ कि अख्यनटन कौन था। चलिए मैं इसका आंसर आपको बता दे रहा हूँ कि आपको आंसर में लिखना है अगर आपकी परीक्षा में आ जाए क्वेश्चन कि मिस्र के साम्राज्य युग में अमेनहोतेप चतुर्थ उर्फ ठीक है अख्यनाटन मिस्र का अधीश्वर था या संभवत, ठीक है, अधीश्वर बना या संभवत शांत प्रिय चिंतनशील स्वतंत्रवादी, ठीक है, पारस्कृत मनोवृत्ति का व्यक्ति था, ठीक है। अपनी चिंतनशीलता व धर्म की गंभीर मीमांसा करने के उपरांत उसे विश्वास हो गया कि धार्मिक क्षेत्र में सुधार की अतीव आवश्यकता है, तो उसने वह देववाद की पुनः पद्धति का उन्मूलन कर तथा एकेश्वरवाद की स्थापना कर इस प्रकार से मिस्र की धरती पर धार्मिक क्रांति का बीज बो दिया। तो ये रहा, ठीक है, अख्यनटन का संक्षिप्त में परिचय या फिर कौन था उसके बारे में जानकारी। I hope आपको समझ में आया होगा। और इसका आंसर आप लोग जितने भी क्वेश्चन बताए सारे क्वेश्चन का आंसर आपको अपने गूगल पे भी मिल जाएगा, इंटरनेट पे भी, और आप लोग क्वेश्चन बैंक पे भी और सीरीज में भी आपको मिल जाएगा। सारे क्वेश्चन का आंसर वहाँ भी पढ़ सकते हैं आप लोग, ठीक है। दूसरा प्रश्न है कि दारा कौन था। चलिए इसके बारे में आपको बताऊंगा, क्योंकि सारे वही क्वेश्चन है जो कि आगामी परीक्षा के लिए पूरी तरह हेल्पफुल है, ध्यान रखिएगा। आपको आंसर में लिखना है कि दारा की गणना प्राचीन विश्व के महानतम सम्राटों में की जाती है, ठीक है, प्राचीन विश्व के महानतम सम्राटों में की जाती है। वह 521 ईस्वी पूर्व, ठीक है, 521 ईसा पूर्व में सिंहासन पर बैठा।
दारा का महत्व जितना अधिक एक विजेता के रूप में है, उससे कहीं अधिक उसका महत्व एक कुशल शासक के रूप में है। अपनी विजयों के क्रम में उसने 512 ईसा पूर्व थ्रेस और मेसिडोन पर विजय प्राप्त की और 510 ईसा पूर्व में उसने भारत के पंजाब और सिंध प्रांतों को अपने अधीन कर लिया। 490 ईसा पूर्व में द्वार, ठीक है, 490 ईसा पूर्व में दारा बुरी तरह से मैराथन युद्ध में पराजित हो गया। ठीक है, उसकी शासन व्यवस्था उच्च कोटि की थी। वह जरथुष्ट्र धर्म का अनुयायी था। उसके शासन काल में जरथुष्ट्र के एकेश्वरवाद को महत्व प्रदान किया गया और जनता के बीच अंधविश्वास को दूर किया गया। तो ये रहा दारा कौन है और इसका संक्षिप्त में परिचय। आई होप आपको समझ में आया होगा। इसका आंसर एक बार अपने सीरीज में क्वेश्चन बैंक में सर्च करके इसका आंसर पढ़ लीजिएगा, अदरवाइज वीडियो को रोक रोक के एक दो बार क्वेश्चन का आंसर आप लोग समझ लीजिएगा, ठीक है, और लिख भी सकते हैं। अगला प्रश्न है कि हम्मुराबी कौन था? बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसका आंसर आपको याद ही रखना है। ये कई बार पूछा भी गया परीक्षा में, इस बार भी हाई चांस है इस क्वेश्चन के आने की आपकी परीक्षा में, इस बात को ध्यान रखेंगे। इसका आंसर लिख देना आप लोगों को इस प्रकार कि हेमोराइट वंश का छठा शासक हम्मुराबी था। उसने लगभग 42 वर्षों 21, ठीक है, 2123 ईसा पूर्व 2021 ईसा पूर्व तक शासन किया। आप सभी को मालूम है कि जो ईसा पूर्व होता है वो उल्टा चलता है, ठीक है, इसलिए यहाँ पर 2123 से ईसा पूर्व पे 2081 ईसा पूर्व तक शासन किया। वह अपने युग का एक महान विजेता था। उसने अपने पराक्रम और सैन्य बल से मेसोपोटामिया का एकीकरण किया। इसके बाद उसने एलम तथा असरिया के शक्तिशाली राज्यों को जीतकर अपने साम्राज्य का विस्तार किया। ओके, वह एक कुशल शासक और संगठनकर्ता भी था। तो ये रहा हम्मुराबी का संक्षिप्त परिचय, जो कि आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि पिरामिड के विषय में आप क्या जानते हैं, पिरामिड किसे कहते हैं, इसके बारे में इसका विवरण दीजिए या संक्षिप्त में परिभाषा लिखिए। ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं आपकी परीक्षा में। तो चलिए इसका आंसर मैं आपको बता दे रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके आगामी परीक्षा के लिए, जब भी आपका परीक्षा हो आने वाले दिनों में। तो इसका आंसर आप लोगों को लिखना है।
गीजा के पिरामिड मिस्री कला की अमूल्य निधि है। यहाँ के एक पिरामिड की ऊंचाई 480 फीट और उसकी एक भुजा 775 फुट लंबी है। यह तेरह एकड़ भूमि में बना है। इसमें ढाई ढाई टन के भार, ठीक है, ढाई ढाई टन के, ढाई ढाई टन भार के तेईस लाख पाषाण खंड लगे हैं। ओके, ये इतनी चतुरता से जोड़े गए हैं कि कहीं-कहीं तो जोड़ की चौड़ाई एक इंच के हजारवें भाग से भी कम है। डॉक्टर गोयल के मतानुसार, ध्यान दीजिएगा, डॉक्टर गोयल के मतानुसार आधुनिक युग के बहुत कम कारीगरों में ऐसे भवन बनाने योग्य दक्षता है। हेरोडोटस के अनुसार गीजा के विशाल पिरामिड को एक लाख व्यक्तियों ने 20 साल में बनाया था। अब आप लोग समझ सकते हैं कितना विशाल था कि गीजा के विशाल पिरामिड को एक लाख व्यक्ति, एक लाख लोग जो कि 20 सालों में बनाया था। अब आप लोग इमेजिन कर सकते हैं कि कितना बड़ा था और कितना विशाल था, जिसकी कोई सीमा नहीं है। आई होप आप समझ सकते हैं। ठीक है, तो ये रहा पिरामिड के बारे में उसका परिचय और क्या जानते हैं वो। ठीक है, अगला प्रश्न है कि हेरोडोटस के बारे में आप क्या जानते हैं। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपकी आगामी परीक्षा के लिए, तो इसका भी आंसर आप लोगों को जानना जरूरी है। ठीक है, चलिए इसका आंसर मैं आपको बताता हूँ। आपको आंसर में लिखना है कि विश्व के प्रथम इतिहासकार हेरोडोटस, ध्यान दीजिएगा, जो कि विश्व के प्रथम इतिहासकार हैं हेरोडोटस, ठीक है, जो कि चार सौ चौरासी ईसा पूर्व से 425 ईसा पूर्व ने यूनान पर ईरानी आक्रमण का इतिहास अत्यंत रोचक ढंग से लिखा गया। आप समझ सकते हैं, मैं आपको बता दूं, मैं फिर से बताऊंगा कि जो ईसा पूर्व है वो उल्टा चलता है। यहाँ पर चार सौ चौरासी से जो चला है वो 425 तक, तो ईसा पूर्व उल्टा चलता है चलता है, इसलिए आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। ठीक है, रोचक ढंग से लिखा है, वह इतिहास लिखने की कला का जन्मदाता था। याद रखिएगा, वो इतिहास लिखने की कला का जन्मदाता था। वह विदेशी था और एथेंस में आकर बस गया। उसने फारस यूनान के युद्धों का वृत्तांत तथा यूनान के आसपास रहने वाली जातियों का इतिहास लिखा। ठीक है, तो ये रहा हेरोडोटस के बारे में उसका संक्षिप्त परिचय, जो जिसका आप लोग बता, मैंने बताया चार सौ चौरासी से चार सौ पचासी ईसा पूर्व के बारे, ये आपको ज़रूर लिखना है कि यूनान पर ईरानी आक्रमण का इतिहास अत्यंत रोचक ढंग से इस सन के बीच लिखा गया है, जो कि हेरोडोटस विश्व का प्रथम इतिहासकार था। ठीक है, सारे क्वेश्चन टॉप लेवल के हैं। अगला प्रश्न है सुकरात कौन था? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आगामी परीक्षा के लिए। मैंने छांट छांट के क्वेश्चन रखे, बहुत ही हार्ड वर्क के बाद सारे क्वेश्चन और उसका आंसर मैंने तैयार किया है, आप लोग शायद ही समझ सकते होंगे। ठीक है, फिलहाल मैं आपको इसका आंसर बता दे रहा हूँ। सुकरात कौन था?
जनरली क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है कि सुकरात यूनान का बहुत बड़ा विचारक एवं दार्शनिक था। उसकी गिनती, ध्यान दीजिएगा, उसकी गिनती विश्व के महानतम दार्शनिकों में की जाती है। जो उसकी काउंटिंग है, जैसे कि आप लोग कहते हैं कि टॉप लेवल के टीचर, टॉप लेवल के एक्ट्रेस, एक्टर, टॉप लेवल के प्लेयर, टॉप लेवल के, ठीक है, आप लोग अलग-अलग डिपार्टमेंट में जो भी सिलेक्ट करते हैं, तो उसी तरह इसको बताया जा रहा है कि उसकी जो गिनती है वो विश्व के महानतम दार्शनिकों में, ठीक है, दार्शनिकों में की जाती है। वह सत्य को जानने के लिए तर्क पर सर्वाधिक बल देता है। उसने कहा है कि प्रत्येक मनुष्य को आत्मनिरीक्षण करना चाहिए और सभी के साथ अच्छा व्यवहार करना चाहिए। इस प्रकार सुकरात ने दर्शन के क्षेत्र में एक नई परंपरा को प्रारंभ किया। तो इस प्रकार रहा सुकरात के बारे में उसका परिचय और वो जो अपने जीवन काल में या फिर अपने जो भी उसकी समय अवधि रही उसमें क्या करने की कोशिश की है और उसका स्थान किस लेवल पे रहा उसके बारे में आप लोगों ने समझा। आई होप आपको समझ में भी आया होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे कि फराओ क्यों प्रसिद्ध है, ठीक है, इसका रीजन क्या है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। मिस्र का राजा फराओ कहलाता है। देखिए, जो भी मिस्र का राजा है उसको फराओ के नाम से संबोधित किया जाता है या फिर उसे कहा जाता है, कहलाता है, ठीक है। फराओ का अर्थ होता है सर्वोच्च भवन जहाँ ईश्वर निवास करता है। ध्यान दीजिएगा, फराओ का अर्थ है सर्वोच्च भवन, ठीक है, जहाँ ईश्वर निवास करता है। तात्पर्य यह है कि मिस्र का फराओ शक्तिशाली था, निरंकुश शासक था, ठीक है, शक्तिशाली तथा निरंकुश शासक था। मिस्र में लगभग 31 राजवंशों ने 3100 वर्ष तक शासन किया और अंत में 1332 ईसा पूर्व में सिकंदर ने इस पर अधिकार कर इसे अपना एक उपनिवेश बना लिया। इस युग में फराओ का मुख्य उद्देश्य पिरामिडों का निर्माण करना था। इस बात को आप ध्यान रखेंगे कि जो भी युग था फराओ का, ठीक है, उसमें जो मुख्य उद्देश्य था या फिर उनका मेन जो वजह थी, चाहे उनका मेन लक्ष्य था, वो था पिरामिडों का विकास करना, निर्माण करना, विकसित करना, ये सारी चीज़ें। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि फराओ क्यों प्रसिद्ध है और इसका अर्थ क्या है फराओ का। सर्वोच्च भवन याद रखिएगा, जहाँ पर ईश्वर निवास करता है। अगला प्रश्न है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो कि हमेशा पूछा जाता है कि चीन की दीवार के बारे में आप क्या जानते हैं। बहुत ही महा, महान क्वेश्चन है ये, क्योंकि हमेशा पूछा जाता है क्वेश्चन में, परीक्षाओं में। आपको आंसर आज को, आज मैं आपको ऐसी भाषा समझाऊंगा जो आप लोग हमेशा याद रखेंगे, लेकिन थोड़ा इसका आंसर मैं आपको समझाता हूँ, आप लोग समझिएगा, ध्यान दीजिएगा। चीन की उत्तर पश्चिमी सीमा पर, ध्यान दीजिएगा, चीन की उत्तर पश्चिमी सीमा पर हूणों के आक्रमण, ठीक है, हूणों के आक्रमणों से रक्षा करने के ध्यान दीजिएगा, रक्षा करने के सी हुआंगटी ने, ध्यान दीजिएगा एक नाम है सी हुआंगटी ने यह दीवार बनवाई थी। याद रखिएगा जो चीन की दीवार है वो सी हुआंगटी ने बनवाई थी। चलिए मैं इसको लिख देता हूँ, हो सकता है आप लोग ना समझ पा रहे होंगे। सी, उसके बाद है इस तरह हु आंग, ठीक है, आंग बिंदी लिख देनी और टी लिख देना है, आंगटी ने बनवाई थी, ठीक है। यह 1500 मील लंबी, 20 फीट चौड़ी तथा 22 फीट ऊंची थी। इसमें बीस हजार, इसमें बीस हजार गुम्बदे, तेईस हजार स्तंभ और दस हजार सुरक्षा चौकियों बनाई गई थी। यह दीवार 10 वर्ष में बनकर तैयार हुई थी। इस पर अंकित शब्द इस प्रकार हैं, स्वर्ग के नीचे यह सबसे बड़ी सैनिक रोक है, ठीक है। तो ये रहा चीन की दीवार का संक्षिप्त परिचय, या आप इसके बारे में क्या जानते हैं उसका परिचय। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है जो कि हमेशा परीक्षा में पूछा जाता है, अरस्तु के बारे में। इसके बारे में कौन है, क्या है, चलिए जानते हैं, ठीक है। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि अरस्तु प्लेटो का सर्वाधिक मेधावी शिष्य था। याद रखिएगा जो अरस्तु है वो प्लेटो का, ठीक है, सर्वाधिक मेधावी शिष्य था। वह अपने गुरु से भी आगे बढ़ गया। पहले तो वो चेला था किसका, प्लेटो का, यानी कि प्लेटो गुरु थे अरस्तु के, लेकिन वह अपने गुरु से भी आगे बढ़ गया। वो दार्शनिक तो था ही, परंतु एक उच्च कोटि का वैज्ञानिक एवं तार्किक भी था, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, तार्किक भी था। तर्कशास्त्र पर उसकी रचनाएं अमूल्य निधि समझी जाती हैं। उसे भौतिक शास्त्र का पितामह भी कहा जाता है। उसने राजनीतिक, ध्यान दीजिएगा, राजनीतिक, ओके, आचार शास्त्र, ठीक है, और काव्यालंकार, ठीक है, काव्यालंकार आदि विषयों पर भी ग्रंथ लिखे। उसकी सर्वाधिक प्रसिद्ध पुस्तक पॉलिटिक्स है। पॉलिटिक्स याद रखिएगा, सर्वाधिक जो प्रसिद्ध उसकी पुस्तक है वो पॉलिटिक्स है, जिसको आप लोग राजनीति बोलते हैं, ठीक है, पॉलिटिक्स याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बस सिंपल सा आंसर है। आई होप आपको ऐसे ही याद हो गया होगा। अगला प्रश्न है कि जिगु, ध्यान दीजिएगा, जिगुरत के बारे में आप लोगों को लिखना है, ठीक है, ये भी आपके आगामी परीक्षा के लिए हेल्पफुल है। चलिए इसका भी आंसर मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ठीक है। इसका आंसर आप लोगों को लिख देना है कि जिगुरत का शब्द का जो है उसका जो मतलब होता है, जिसका अर्थ होता है, वो होता है पर्वत पर निवास।
कुछ विद्वानों के मतानुसार पर्वतीय प्रदेश के निवासी होने के कारण ही सुमेरिनियों में जिगुरतों के अवशेष बहुत कम मिलने से हम अनेक आकार प्रकार के विषय में निश्चित रूप से ज्ञात नहीं कर पाते हैं। उर तथा निपुर नगरों की खुदाइयों में जिगुरतों के अवशेष मिलते हैं, जिनसे उसके आकार प्रकार के विषय में ज्ञात होता है। ठीक है, और आपको लिखना है कि ए, क्रेमर का मत है कि जिगुरत स्वर्ग तथा पृथ्वी और मनुष्य एवं देवता के बीच एक कड़ी के रूप में थे। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जिगुरत मनुष्यों का देवताओं से संपर्क स्थापित करने के सबसे बड़े माध्यम थे। तो इस प्रकार कुल मिला के आपको जिगुरत का आंसर लिखना है। इतना इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन कभी कभार आ जाता है तो मैंने आपको बताया। जो मैंने अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन के टॉप लेवल के सारे क्वेश्चन मैंने आपको बताया, इसका आंसर मैंने भी आपको बताया, अच्छे से समझाया है, आप समझ में आया होगा। इन सारे क्वेश्चन का आंसर एक बार और भी अच्छे से पढ़ सकते हैं आप लोग अपने सीरीज में आंसर पढ़ के। और मैं आपको बता दूँ कि कुछ क्वेश्चन और हैं अति लघु उत्तरीय के जिनका आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है, अपनी सीरीज से देखकर, जो क्योंकि आपके यूनिवर्सिटी से मैच करने चाहिए ना क्वेश्चन, वो आपको काफ़ी फ़ायदेमंद होगा, ठीक है। अब हम बढ़ेंगे लघु उत्तरीय प्रश्नों की ओर, उसके बाद विस्तृत उत्तरीय। लघु उत्तरीय क्वेश्चन का आंसर दे पाना मैंने आपको बता ही रखा है कि पॉसिबल नहीं है, लॉन्ग है। तो इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको सिलेक्ट करा देना, कौन से आपको पढ़ के जाना है, कौन से आपकी परीक्षा के लिए हेल्प होगा। पहला क्वेश्चन है कि मिस्र के पिरामिड के विषय में बताइए, क्या जानते हैं बताइए। ये टॉप लेवल का है आगामी परीक्षा के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न है कि प्राचीन चीन में बौद्ध धर्म पर का प्रवेश किस प्रकार हुआ, ये भी इंपॉर्टेंट है, टॉप लेवल का तो नहीं कहेंगे लेकिन इंपॉर्टेंट है, आ भी सकता है आपकी परीक्षा में, ठीक है। अगला प्रश्न है तीन नंबर कि विज्ञान के क्षेत्र में बेबीलोनियनों की उपलब्धियों का उल्लेख कीजिए, ये इंपॉर्टेंट है, इसका भी आंसर पढ़ लीजिएगा। अगला प्रश्न है कि मिस्र की सामाजिक संरचना का वर्णन कीजिए, ये भी टॉप लेवल का क्वेश्चन है, आपकी परीक्षा में आ सकता है। अगला प्रश्न है कि डेरियस प्रथम कौन था, इसकी उपलब्धियाँ बताइए, ये भी इंपॉर्टेंट गडघरी का क्वेश्चन, इसको भी आप पढ़ सकते हैं, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न है जो कि टॉप लेवल का है कि सांग युगीन चीन की धार्मिक मान्यताओं का वर्णन कीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न जो है वो टॉप लेवल का है कि हम्मुराबी की विधि पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, टॉप लेवल का ये प्रश्न है, पढ़ लीजिएगा इसका आंसर। अगला प्रश्न है प्राचीन मिस्र साहित्य पर एक टिप्पणी लिखिए, ये भी इंपॉर्टेंट गडगरी का क्वेश्चन है। तो कुल मिला के लघु उत्तरीय बेस के जो क्वेश्चन मैंने एक एक छांट छांट के रखे हैं, जो कि पूरी तरह पूरी तरह इंपॉर्टेंट और पूरी तरह टॉप लेवल के क्वेश्चन हैं, ठीक है। मैंने कई सारे क्वेश्चन छोड़ने के भी प्रयास किया, लेकिन ये टॉप लेवल के हैं। अगर आप ये क्वेश्चन आठों क्वेश्चन का एक बार आंसर एक बार पढ़ लेंगे, ऐसे नज़र दौड़ा लेंगे तो आपको काफ़ी मदद मिल जाएगी। इसमें से दो तीन क्वेश्चन आपको परीक्षा में पक्का देखने को मिलेंगे जब भी आपकी परीक्षा होगी, ठीक है, इस सब्जेक्ट की और इस पेपर की। तो ये सारे क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा। अब हम पढ़ेंगे दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों की ओर। चलिए दीर्घ उत्तरीय में देखते हैं कौन से इंपॉर्टेंट है और कौन से आपको पढ़ के जाना है। पहला प्रश्न है कि प्राचीन की आर्थिक दशा का मूल्यांकन कीजिए। तो प्राचीन की जो आर्थिक दशा थी, रुपये पैसे वाली, ठीक है, रुपये पैसे वाली कंडीशन, आर्थिक स्थिति, ठीक है, वो कैसी थी वो आपको बताना है। ये भी टॉप लेवल का क्वेश्चन है आगामी परीक्षा के लिए, इसका भी आंसर लिखिएगा, ठीक है।
अगला प्रश्न है कि प्राचीन मिस्र में कला एवं साहित्य के विषय पर प्रकाश डालिए, तो ये भी इम्पोर्टेंट है कहीं ना कहीं परीक्षा के लिए। अगला प्रश्न है कि प्राचीन सुमेरियों की धार्मिक जीवन पर प्रकाश डालिए, इसको आप लोग इग्नोर कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि बेबीलोन के इतिहास में हम्मुराबी की उपलब्धियों का मूल्यांकन कीजिए, ये भी टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मिस्र नील नदी का वरदान है, समीक्षा कीजिए, बहुत ही टॉप लेवल का प्रश्न है, आगामी परीक्षा के लिए हंड्रेड परसेंट श्योर है, इस क्वेश्चन आपको परीक्षा में देखने को मिलेगा। और अगला प्रश्न है कि मिस्रवासी विश्व के सर्वाधिक धार्मिक व्यक्ति थे, विवेचना कीजिए, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। तो कुल मिला के दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन जो कि मैंने छांट छांट के रखे, काफ़ी काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन थे, लेकिन छः जो सिक्स क्वेश्चन है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मुझे लगा ये सारे क्वेश्चन में से एक आध दो क्वेश्चन आपको परीक्षा में ज़रूर देखने को मिलेंगे। अगर एक भी क्वेश्चन आपको इस परीक्षा से फंस जाता है, इस क्वेश्चन जो मैं बता रहा हूँ, तो आपका हंड्रेड परसेंट ये वीडियो देखना सफल हो जाएगा, क्योंकि पंद्रह नंबर आप लोग समझ सकते हैं, विस्तृत उत्तर या दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन का आंसर आप लोग अच्छे पाँच शब्दों में देंगे तो उसके लिए आपको पंद्रह नंबर निर्धारित किए जाते हैं। तो कुल मिला के सारे क्वेश्चन का आंसर एक बार आप लोग ध्यान दे लीजिएगा, काफ़ी आपको मदद मिलेगी। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में आप लोगों के साथ डिस्कस किया। आई होप आपको वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी। लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को शेयर भी करिएगा, और कौन से सब्जेक्ट का क्वेश्चन पेपर चाहिए कमेंट में आप ज़रूर बताएं, ठीक है।